Hello students, welcome to Magnet Brains. कैसे हैं आप सभी लोग? I hope आप सब बढ़िया होंगे। आज की वीडियो स्टार्ट करने से पहले मैं आपको बता देती हूँ, Magnet Brains आपको प्रोवाइड कराता है free of cost quality education from class K to class twelve. जी हाँ, सही सुना आपने, किंडरगार्टन से लेकर क्लास ट्वेल्व तक की कराई जाती है आपको कंप्लीट एजुकेशन, वो भी फ्री ऑफ कॉस्ट प्रोवाइड। तो करना क्या है, आपको यूट्यूब चैनल पर जाना है एंड कर देना है Magnet Brains को सब्सक्राइब, जहां पर आपको CBSE बोर्ड से लेकर अदर स्टेट बोर्ड जैसे कि UP board, MP board, Bihar board जैसे कोर्सेज भी अवेलेबल हैं। यहाँ तक कि आपको प्रैक्टिस क्वेश्चंस भी यहाँ पर सॉल्व कराए जाते हैं। ई बुक्स एंड E-Notes की जो लिंक है आपको डिस्क्रिप्शन बॉक्स में मिल जाएगी। तो करते हैं आज की वीडियो स्टार्ट। मेरा नाम है हशमीत कौर एंड मैं हूँ आपकी मैथ्स फैकल्टी। तो आज हम क्या पढ़ने वाले हैं, जैसे कि आपको पता है Chapter 5 हमारा चल रहा था जिसका नाम क्या था, lines and angles. Introduction part हम कवर कर चुके हैं जिसमें हमने जाना था लाइंस क्या होते हैं एंड एंगल्स क्या होते हैं। इनफैक्ट इससे रिलेटेड बेसिक टॉपिक्स भी हमने कवर किए थे। नेक्स्ट वीडियो में हमने पढ़ा था एक टॉपिक जिसका नाम क्या था, related angles. उसका पार्ट वन मैं पढ़ा चुकी हूँ जिसमें हमने कॉम्प्लीमेंट्री एंगल्स के बारे में पढ़ा था एंड उससे रिलेटेड करे थे कुछ क्वेश्चंस भी सॉल्व। तो आज हम क्या पढ़ेंगे, आज आया है हमारा पार्ट टू, मतलब अब हम पढ़ेंगे related angles का सेकंड टॉपिक जिसका नाम क्या है, सप्लीमेंट्री एंगल। क्या नाम है, सप्लीमेंट्री एंगल। तो हम देखेंगे इस वीडियो में सप्लीमेंट्री एंगल्स किसको कहा जाता है एंड उससे रिलेटेड क्वेश्चंस भी हम सॉल्व करने वाले हैं। तो जल्दी से स्टार्ट कर लेते हैं हम हमारी वीडियो को, ठीक है। तो सबसे पहला टॉपिक हमें जो दिख रहा है सप्लीमेंट्री एंगल्स। इसका मतलब क्या है, two angles are said to be supplementary if the sum of their measure is 180 degree. क्या बोला गया है, दो एंगल्स को हम सप्लीमेंट्री एंगल्स तब मानेंगे जब उन दोनों का सम का मेजरमेंट किसके बराबर आए, 180 डिग्री के बराबर आए। कुछ याद आ रहा है कॉम्प्लीमेंट्री एंगल के बारे में भी कुछ ऐसा बोला गया था, अगर दो एंगल्स को हम सम कर दें एंड उसका मेजरमेंट 90 डिग्री के बराबर आए तो हम क्या बोलते थे, कॉम्प्लीमेंट्री एंगल्स। ऐसे ही सेम दो एंगल्स को हम ले लें, उसका सम अगर हम कर दें, अगर 180 डिग्री के बराबर आए तो हम क्या बोलेंगे, सप्लीमेंट्री एंगल्स। इसका मतलब क्या है, कॉम्प्लीमेंट्री एंगल्स से हमें क्या ध्यान रखना है, 90 डिग्री वाला कॉन्सेप्ट ध्यान रखना है। लेकिन अगर बात करी जाए सप्लीमेंट्री एंगल की, तो हमें क्या ध्यान रखना है, 180 डिग्री वाला कॉन्सेप्ट हमें ध्यान रखना है। क्या आपको समझ में आया? मतलब दो एंगल्स को सम कर दिया जाए, अगर उसका मेजरमेंट 90 डिग्री के बराबर आ रहा है तो कॉम्प्लीमेंट्री एंगल्स, दो एंगल्स को सम कर दिया जाए उसका मेजरमेंट 180 डिग्री के बराबर आ रहा है तो सप्लीमेंट्री एंगल्स कहलाए जाएंगे। इतना आया समझ में? बिल्कुल आ गया है। अब नेक्स्ट देख लीजिए, एग्जाम्पल सप्लीमेंट्री एंगल का लेके चलते हैं। बाय चांस हमें एंगल ए क्या दे के रखा हुआ है, हमें एंगल ए दे दिया है, ए दे दिया है, ए दे दिया है 120 डिग्री। क्या दे दिया है हमें एंगल ए? 120 डिग्री, ठीक है। और एंगल बी हमें क्या दे के रखा है? 60 डिग्री। और हमसे ये पूछ लिया गया है कि बताइए ये जो दोनों एंगल्स हैं एक दूसरे के सप्लीमेंट्री हैं कि नहीं, तो हम कैसे फाइंड करेंगे? जैसे कि मैंने बताया कि हमें क्या करना पड़ता है, सम करना पड़ता है। तो angle A plus angle B करेंगे? बिल्कुल करेंगे मैम। किसके बराबर आना चाहिए? 180 डिग्री के बराबर, क्योंकि बात किसकी हो रही है अभी? सप्लीमेंट्री एंगल की बात हो रही है, ठीक है। तो एंगल ए हमने क्या माना है? 120 डिग्री है। एंगल बी हमने क्या माना है? 60 डिग्री है। इन दोनों का सम क्या आ रहा है करके देख लेते हैं, किसके बराबर होना चाहिए? 180 डिग्री के बराबर, ये तो हमें पता है। एक्चुअल में 180 डिग्री है कि नहीं वो हम सम करके पता करेंगे। 120 डिग्री को जब 60 डिग्री से प्लस करेंगे आंसर क्या आएगा? 180 डिग्री आ रहा है। यहाँ पर भी क्या था? 180 डिग्री था, मतलब ये इक्वेशन बिल्कुल फॉलो हो रही है। हमने जो वैल्यूज ली है बिल्कुल करेक्ट है। ये दोनों एंगल्स एक दूसरे के क्या है? सप्लीमेंट्री हैं, क्योंकि इन दोनों का सम क्या आ रहा है? 180 डिग्री के बराबर का आ रहा है। समझ में आया? बिल्कुल आया है समझ में, ठीक है। अब यहाँ पे देखिए, यहाँ पे क्या देके रखा है? Thus angle A and angle B are supplementary. Angle A और एंगल बी को हम सप्लीमेंट्री तब मानेंगे जब angle A plus angle B किसके बराबर आए? 180 डिग्री के बराबर आए। जैसे कि मैंने यहाँ पे एग्जांपल लेके आपको समझाया है, यहाँ पे स्टेटमेंट फॉर्म में समझाया गया है। अगर एंगल ए और एंगल बी सप्लीमेंट्री तब कहलाए जाएंगे जब दोनों का सम किसके बराबर आए? 180 डिग्री के बराबर आ जाए। समझ में आया? ठीक है। अब देखो, अब नेक्स्ट क्या देख लेते हैं हम, एग्जाम्पल देके रखा है वो भी देख लेते हैं। If angle A is 75 degree and angle B is 105 degree, then angle A and angle B are supplementary since angle A is equal, angle A plus angle B is equals to 180 degree. इसका क्या मतलब है? एक एंगल हमें दे के रखा है एंगल ए 75 डिग्री, दूसरा एंगल हमें दे के रखा है 105 डिग्री। इसका अगर हम सम करते हैं किसके बराबर आ रहा है? हमें दिख रहा है 180 डिग्री के बराबर का। इसका मतलब क्या है? एंगल ए और एंगल बी क्या है? सप्लीमेंट्री एंगल्स हैं, क्योंकि इन दोनों का सम किसके बराबर आया है? 180 डिग्री के बराबर आया है। समझ में आया? ये हमें एग्जाम्पल दे के रखा हुआ था। इसके अलावा और भी एग्जाम्पल हम देख सकते हैं।
ठीक है, और भी एग्जाम्पल हम देख सकते हैं, जैसे कि एंगल ए हम ले लेते हैं 100 डिग्री और एंगल बी हम क्या ले रहे हैं, एंगल बी हम ले रहे हैं 40 डिग्री। और हमसे पूछा गया बताइए दोनों एंगल्स एक दूसरे के सप्लीमेंट्री हैं कि नहीं, तो कैसे पता चलेगा? Angle A plus angle B कर देंगे हम, किसके बराबर होना चाहिए, 180 डिग्री के बराबर होना चाहिए। ठीक है, इतना पता है हमें। अब एंगल ए की जगह हम क्या लिख देंगे, 100 डिग्री, और एंगल बी की जगह क्या लिख देंगे, 40 डिग्री। किसके बराबर आना चाहिए, 180 डिग्री के बराबर। ठीक है, सम कर देंगे 100 डिग्री प्लस 40 डिग्री, तो क्या आ जाएगा, 140 डिग्री आ जाएगा। और यहाँ पे क्या दे के रखा है, 180 डिग्री। क्या ये इक्वल है क्या? बिल्कुल इक्वल नहीं है, मतलब ये दोनों एंगल्स का सम 180 डिग्री के बराबर नहीं आया है, 140 डिग्री आया है। इसका मतलब क्या है, एंगल ए और एंगल बी सप्लीमेंट्री एंगल्स बिल्कुल नहीं है। ये तब सप्लीमेंट्री एंगल्स होते हैं जब इन दोनों का सम किसके बराबर आता, 180 डिग्री के बराबर आता। आया समझ में आपको? आया है तो करना क्या है आपको, इसे नोट डाउन कर लो। ये मैंने कुछ एग्जांपल्स दिए हैं, एक एग्जांपल वहाँ पे है, एक एग्जांपल यहाँ पे है और एक एग्जांपल ऑलरेडी स्टेटमेंट फॉर्म में दे के रखा हुआ है। ठीक है, कर लो नोट डाउन फटाफट। कर लिया आपने नोट डाउन? Video अच्छी लग रही है तो करना क्या है, लाइक करना है, कमेंट करना है एंड शेयर कर देना है। ठीक है, नेक्स्ट देखिए, नेक्स्ट क्या करने वाले हैं हम। समझ आ गया ना सप्लीमेंट्री एंगल्स। अब नेक्स्ट देख लेते हैं। नेक्स्ट क्या है, थिंक डिस्कस एंड राइट। ठीक है, ये क्वेश्चंस दे के रखे हैं, हमें देखना है क्या पूछ रहा है एंड उसे सॉल्व करना है। ठीक है, क्या बोल रहा है सबसे पहला question, can two obtuse angle be supplementary. क्या दो ऑब्ट्यूज एंगल सप्लीमेंट्री हो सकते हैं क्या? मैंने आपको इससे प्रीवियस Video में बताया था ऑब्ट्यूज एंगल्स क्या रहते हैं। ऑब्ट्यूज एंगल वो एंगल रहते हैं जो कि क्या हो, जो कि हो मोर देन 90 डिग्री, यही बताया था मैंने। तो यहाँ पे क्या बोल रहा है कि अगर हम दो ऑब्ट्यूज एंगल ले लेते हैं तो क्या वो एक दूसरे के सप्लीमेंट्री होंगे क्या? तो सबसे पहले हमें पता है angle A plus angle B क्या होना चाहिए, 180 डिग्री होना चाहिए, तभी वो क्या कहलाया जाएगा, सप्लीमेंट्री एंगल कहलाया जाएगा। इतना हमें पता है। हमने क्या मान लिया है, एंगल क्या मान रहे हैं हम, एंगल ए हम मान लेते हैं 100 डिग्री। 100 डिग्री ऑब्ट्यूज एंगल है क्या? ऑफ कोर्स है, क्योंकि मोर देन 90 डिग्री है, मतलब एंगल ए क्या है हमारा, ऑब्ट्यूज एंगल है। एंगल बी हम ले लेते हैं, एंगल बी हम ले रहे हैं 95 डिग्री।
क्यों 95 ले रहे हैं? क्योंकि ये भी तो ऑब्ट्यूज एंगल है, एंगल बी 90 डिग्री से ज़्यादा दिख रहा है, मतलब दोनों ही क्या है, ऑब्ट्यूज एंगल। हमें यहाँ पर टू ऑब्ट्यूज एंगल लेने के लिए कहा था, हमने angle A and angle B दोनों ही ऑब्ट्यूज एंगल ले लिए हैं। अब अगर हम इसका सम करें 100 डिग्री प्लस 95 डिग्री, तो क्या ये 180 डिग्री के बराबर आ रहा है क्या? बताइए ज़रा, क्या ये 180 डिग्री के बराबर आ रहा है क्या? इन दोनों का सम करके देख लेते हैं। ये आ रहा है 195 डिग्री और यहाँ पे क्या दिया हुआ था 180 डिग्री। इक्वल है क्या? बिल्कुल इक्वल नहीं है। इसका मतलब क्या है, अगर हम दो ऑब्ट्यूज एंगल ले लेते हैं तो उनका सम 180 डिग्री के बराबर नहीं आएगा। हमने बकायदा इसका एग्जाम्पल देखा है। तो हम यहाँ पे क्या लिखेंगे, हम यहाँ पे लिखेंगे no two obtuse angles cannot be supplementary, cannot be supplementary. आया समझ में कैसे किया इसे सॉल्व? ठीक है, नेक्स्ट क्वेश्चन देख लेते हैं हम। क्या बोला है next question, can two acute angle be supplementary. अगर हम क्या ले लेते हैं, एक्यूट एंगल ले लेते हैं, तो क्या वो सप्लीमेंट्री होंगे क्या? सबसे पहले बताइए एक्यूट एंगल्स क्या होते हैं, प्रीवियस वीडियो में भी मैंने आपको बताया है, तो जल्दी से बताइए कमेंट सेक्शन में एक्यूट एंगल किसे बोला जाता है, जल्दी से बताइए, जो कि क्या हो, लेस देन 90 डिग्री हो, यही होता है एक्यूट एंगल, पता है ना आपको? बिल्कुल पता है मैम। अब देखिए हम एग्जाम्पल ले लेते हैं, एंगल ए हमें लेना है क्या, एक्यूट एंगल लेना है जो कि 90 डिग्री से कम होना चाहिए, तो हम ले लेते हैं एंगल ए 80 डिग्री जो कि क्या है 90 डिग्री से कम, एंड एंगल बी हम ले रहे हैं 85 डिग्री, ये भी क्या है 90 डिग्री से कम ही है। अब हमें क्या करना है, हमें पता है angle A plus angle B किसके बराबर होना चाहिए, 180 डिग्री के बराबर होना चाहिए, तभी हम क्या मानेंगे ये क्या है, सप्लीमेंट्री एंगल्स हैं। इतना भी पता है हमें। सम कर देते हैं, वैल्यू डाल देंगे, एंगल ए की जगह 80 डिग्री, एंगल बी की जगह 85 डिग्री, और यहाँ पे क्या है 180 डिग्री है। ऐड करके देख लेते हैं, 80 डिग्री प्लस 85 डिग्री करेंगे तो आंसर क्या आ रहा है, आंसर हमारा आ रहा है 165 डिग्री, एंड यहाँ पे क्या है 180 डिग्री। क्या ये इक्वल है? नहीं है।
क्या ये इक्वल दिख रहा है हमें? बिल्कुल नहीं दिख रहा है मैम। इसका मतलब क्या है? इसका मतलब तो एक ही निकलता है। यहाँ आंसर क्या आना चाहिए? नो आना चाहिए। मतलब दो एक्यूट एंगल्स को अगर हम सम भी कर देते हैं तो वो कभी सप्लीमेंट्री नहीं होंगे, उनके एंगल्स 180 डिग्री के बराबर नहीं आ रहे हैं। उनके सम करने पे, दो एंगल्स के सम करने पे, दो एक्यूट एंगल्स के सम करने पे हमारा आंसर 180 डिग्री नहीं आ रहा है। तो यहाँ पर हम लिख देंगे no two acute angles cannot be supplementary. आया समझ में कैसे किया इसे सॉल्व? विथ एग्जाम्पल हमने इसे देख लिया है। अब नेक्स्ट देख लेते हैं। नेक्स्ट हमसे क्या बोल रहे हैं, कैन टू राइट एंगल्स भी सप्लीमेंट्री। अगर हम दो राइट एंगल्स ले लें तो उनका सम कर दें, क्या वो सप्लीमेंट्री होगा क्या? राइट एंगल्स क्या होता है? राइट एंगल्स वो होते हैं जो किसके बराबर हो, 90 डिग्री के बराबर हो, इतना तो हमें ऑलरेडी पता है। तो अगर हम दो राइट एंगल्स ले लेते हैं, मतलब, मतलब क्या, एंगल ए हमने ले लिया 90 डिग्री जो कि क्या है, राइट एंगल है। एंगल बी भी हमने क्या ले लिया 90 डिग्री, जो भी क्या है, राइट एंगल है। तो हमें क्या पता है angle A plus angle B किसके बराबर आना चाहिए, 180 डिग्री के बराबर आना चाहिए। तो दोनों का जब हम सम करेंगे, एंगल ए की जगह 90 डिग्री लिख दिया, एंगल बी की जगह भी हम क्या लिख देंगे, 90 डिग्री लिख देंगे। किसके बराबर आना चाहिए, 180 डिग्री के बराबर आना चाहिए। अब 90 डिग्री प्लस 90 डिग्री क्या होता है, 180 डिग्री। तो यहाँ पर आ जाएगा 180 डिग्री, जो कि किसके बराबर है, 180 डिग्री के बराबर है। मतलब जब हम दो राइट एंगल्स को सम कर रहे हैं तो हमारा आंसर आ रहा है 180 डिग्री। इसका मतलब क्या है, हम दो एंगल्स को यहाँ पे, दो राइट एंगल्स को यहाँ पे ले सकते हैं। Yes, two right angles can be supplementary, दो राइट एंगल्स सप्लीमेंट्री हो सकते हैं। समझ में आया आपको? समझ में आया है तो फटाफट से कर लीजिए इसे नोट डाउन। विथ एग्जाम्पल मैंने आपको बहुत ही अच्छे से समझा दिया है। कर लिया आपने नोट डाउन? कर लिया है तो हम चलते हैं नेक्स्ट पे।
अब नेक्स्ट हमें दे के रखा हुआ है try these, find the pairs of supplementary angle. हमें क्या दे के रखे हुए हैं, दो एंगल्स दे के रखे हुए हैं, हमें बताना है कौन सा एंगल सप्लीमेंट्री है एंड कौन सा एंगल सप्लीमेंट्री नहीं है। तो सबसे पहला हमें दिख रहा है, जो हमें दिख रहा है एक एंगल हमें दिख, दे के रखा हुआ है 110 डिग्री और एक एंगल हमें दे के रखा हुआ है 50 डिग्री। दोनों का सम किसके बराबर आना चाहिए, 180 डिग्री के बराबर आना चाहिए, तभी हम क्या मानेंगे कि ये दो एंगल्स क्या हैं, सप्लीमेंट्री एंगल्स हैं। दोनों का सम कर लेते हैं, दोनों का सम आ रहा है 160 डिग्री, तो क्या ये 180 डिग्री के बराबर है? बिल्कुल नहीं है मैम। तो ये क्या है, सप्लीमेंट्री एंगल्स बिल्कुल नहीं है, क्रॉस साइन लग जाएगा। आया समझ में? नेक्स्ट देख लेते हैं। नेक्स्ट एक एंगल हमें दिख रहा है 105 डिग्री एंड दूसरा एंगल हमें दिख रहा है वन, अ, सॉरी 65 डिग्री, तो दोनों का सम करके हम देख लेते हैं, 180 डिग्री आ गया तो मतलब सप्लीमेंट्री एंगल है, और नहीं आया तो बिल्कुल सप्लीमेंट्री एंगल्स नहीं है। 105 डिग्री प्लस 65 डिग्री, दोनों का सम करेंगे तो क्या आ रहा है आंसर, 170 डिग्री आ रहा है। क्या ये 180 डिग्री के बराबर का है? बिल्कुल नहीं है, मतलब ये भी क्या है, सप्लीमेंट्री एंगल्स नहीं है, क्रॉस साइन यहाँ पे लग जाएगा। ठीक है, आया समझ में? नेक्स्ट देखते हैं। नेक्स्ट है थर्ड वाला। थर्ड क्या दे के रखा हुआ है, एक एंगल हमें दे के रखा हुआ है 50 डिग्री का एंड दूसरा एंगल हमें दे के रखा हुआ है 130 डिग्री का, दोनों का सम कर लेते हैं। 50 डिग्री प्लस 130 डिग्री, सम करने पे हमारा आंसर आ रहा है 180 डिग्री। क्या ये सप्लीमेंट्री एंगल है क्या? बिल्कुल है, क्योंकि दोनों के सम का मेजरमेंट क्या आया है, 180 डिग्री। ये हमारी सप्लीमेंट्री एंगल को बिल्कुल, सप्लीमेंट्री एंगल की डेफिनेशन को बिल्कुल फॉलो कर रहे हैं, मतलब ये क्या है, हमारे सप्लीमेंट्री एंगल्स हैं, हमने इसको क्या कर दिया, टिक कर दिया है। ठीक है, नेक्स्ट देख लेते हैं। नेक्स्ट हमें एक एंगल 45 डिग्री दे के रखा हुआ है, दूसरा एंगल भी क्या दे के रखा हुआ है, 45 डिग्री दे के रखा हुआ है। हम सम करके देख लेते हैं, 45 डिग्री प्लस 45 डिग्री, दोनों का सम आ रहा है 90 डिग्री। क्या ये सप्लीमेंट्री एंगल्स हैं क्या? बिल्कुल नहीं है, ये इनफैक्ट कॉम्प्लीमेंट्री एंगल्स बन रहे हैं, दोनों का सम 90 डिग्री के बराबर आ रहा है। लेकिन पूछा किसके बारे में गया है, सप्लीमेंट्री के बारे में पूछा गया है, इसलिए हम यहाँ पे लगा देंगे क्रॉस का साइन, मतलब ये सप्लीमेंट्री एंगल्स बिल्कुल नहीं है। सिर्फ थर्ड वाला ही जो पेयर हमें दिख रहा है एंगल्स का, वही सिर्फ आ रहा है 180 डिग्री के बराबर का, मतलब वही जो है वही सप्लीमेंट्री एंगल कहलाया जाएगा, बाकी सारे सप्लीमेंट्री एंगल्स बिल्कुल नहीं है। समझ में आया? समझ में आया है तो कर लीजिए आप नोट डाउन, जल्दी से कर लीजिए नोट डाउन। कर लिया आपने नोट डाउन?
अब नेक्स्ट क्वेश्चन देख लेते हैं। नेक्स्ट क्वेश्चन क्या है, ट्राई का question two, what will be the measure of the supplement of each one of the following angles. मतलब ये एंगल्स हमें दे के रखे हुए हैं, दे के रखे हुए हैं, हमें चाहिए रहते हैं दो एंगल्स जिसका सम किसके बराबर आए, 180 डिग्री के बराबर, तभी हम क्या मानेंगे कि सप्लीमेंट्री एंगल है। ये हमें बहुत अच्छे से पता है। लेकिन उसमें से एक एंगल का मेजरमेंट हमें यहाँ पे दे के रखा है, दूसरे एंगल का मेजरमेंट हमारी रिस्पॉन्सिबिलिटी है, निकालना है हमें, ठीक है। तो निकाल लेते हैं। तो सबसे पहले हम यहाँ पे क्या लिख देंगे, दूसरा एंगल हमें निकालना, हमें नहीं पता, let the other angle be x, let the other angle be x, या फिर आप x डिग्री भी लिख सकते हैं। हमें क्या पता है, हमें पता है दो एंगल्स को अगर हम सम कर दें, मतलब 100 डिग्री तो एक एंगल हमें दे के रखा हुआ है, दूसरा एंगल हमने x माना है, दोनों का सम हो जाएगा तो यहाँ पे क्या आएगा, 180 डिग्री के बराबर आना चाहिए, क्योंकि बात किसकी हो रही है, सप्लीमेंट्री एंगल की बात हो रही है। यहाँ पर x डिग्री लगा देते हैं, यहाँ पर भी लगा देते हैं, ठीक है। अब हमें क्या करना रहेगा, 100 डिग्री हमें दिख रहा है किस साइड है, हमें दिख रहा है ये एल एच एस साइड, हमें इक्वल टू के उस तरफ ट्रांसफर करना रहेगा क्योंकि हमें अदर एंगल की वैल्यू फाइंड करनी है, ठीक है। हम कर देंगे, जैसे ही हम इक्वल टू के उस तरफ उसे ट्रांसफर करेंगे वो किस फॉर्म में हो जाएगा, नेगेटिव फॉर्म में हो जाएगा। यहाँ पर किस फॉर्म में था, पॉजिटिव फॉर्म में था, इक्वल टू के उस तरफ ट्रांसफर किया तो किस फॉर्म में हो गया, नेगेटिव फॉर्म में। माइनस करने पे x की वैल्यू क्या आ रही है, 180 डिग्री माइनस 100 डिग्री, वैल्यू आ रही है हमारी 80 डिग्री। क्या आ रही है वैल्यू, वैल्यू हमारी आ रही है 80 डिग्री। क्या आपको समझ में आया है? बिल्कुल आया है मैम। सेकंड वाला देख लेते हैं फिर। सेकंड वाला क्या बोला है, सेकंड वाला एक एंगल हमें दे के रखा है 90 डिग्री, दूसरा एंगल हमें निकालना है। तो यहाँ पर हम लिख देंगे let the other angle be x, be x degree, ठीक है। तो हमें क्या पता है, एक एंगल दे के रखा है 90 डिग्री, दूसरा एंगल हमने मान लिया x डिग्री, दोनों का सम क्या होना चाहिए, 180 डिग्री के बराबर होना चाहिए, तभी हम क्या मानेंगे ये क्या है, सप्लीमेंट्री एंगल्स है, ठीक है। जैसे कि हमें दिख रहा है 90 डिग्री किस साइड दे के रखा हुआ है, एल एच एस साइड, हम क्या कर देंगे, इक्वल टू के उस तरफ ट्रांसफर कर देंगे, वो नेगेटिव फॉर्म में हो जाएगा। 180 डिग्री माइनस 90 डिग्री, नेगेटिव फॉर्म में क्यों हो रहा है, क्योंकि इस तरफ वो पॉजिटिव फॉर्म में दे के रखा हुआ था। तो x की वैल्यू क्या आएगी, 180 डिग्री माइनस 90 डिग्री, तो 90 डिग्री आ जाएगी x की वैल्यू, ठीक है। तो दूसरा एंगल क्या बनेगा, दूसरा एंगल हमारा बन जाएगा 90 डिग्री। समझ में आया?
अब अगर एक बार आप चेक करें, एक एंगल है 100 डिग्री, एक एंगल है 80 डिग्री, दोनों का अगर हम सम कर देते हैं तो किसके बराबर आ रहा है, 100 प्लस 80 डिग्री का अगर हम सम कर दें तो आ रहा है 180 डिग्री के बराबर का। तो मतलब दोनों सप्लीमेंट्री एंगल्स होंगे। इसका मतलब क्या है, 80 डिग्री हमने बिल्कुल करेक्ट मेजरमेंट निकाला है दूसरे एंगल का, ठीक है। आया समझ में? ऐसे ही अगर हम इसे चेक करें दूसरे वाले को, हमें दिख रहा है एक एंगल है 90 डिग्री, दूसरा एंगल भी क्या निकला है 90 डिग्री, दोनों को सम कर देंगे, मेजरमेंट किसके बराबर आएगा, 180 डिग्री के बराबर आएगा, ठीक है। इसका मतलब क्या है, 90 डिग्री जो हमने निकाला है बिल्कुल करेक्ट निकाला है, क्योंकि दोनों का सम करने पे सप्लीमेंट्री एंगल्स बन रहे हैं, क्योंकि 180 डिग्री के बराबर का मेजरमेंट आ रहा है। इतना आया समझ में? आया है तो कर लीजिए इसे नोट डाउन। ये रहे हमारे आंसर्स, कर लिया आपने नोट डाउन। अब हम थर्ड एंड फोर्थ वाला सॉल्व करके देख लेते हैं, ठीक है। थर्ड वाला क्या देके रखा हुआ है, एक एंगल हमें देके रखा हुआ है 55 डिग्री, ठीक है। दूसरा एंगल हमने क्या मान लिया, let the other angle be x degree, दोनों का सम करेंगे, 55 डिग्री प्लस एक्स डिग्री किसके बराबर आना चाहिए, 180 डिग्री के बराबर आना चाहिए, ठीक है। इतना आया समझ में। अब 55 डिग्री को इक्वल टू के उस तरफ ट्रांसफर करेंगे, यहाँ पर पॉजिटिव फॉर्म में था, इक्वल टू के उस तरफ जाके हो जाएगा नेगेटिव फॉर्म में, माइनस फिफ्टी फाइव डिग्री, ठीक है। जैसे ही हम माइनस करेंगे तो आंसर हमारा क्या आएगा, यहाँ पे 5 डिग्री, यहाँ पे 2, यहाँ पे 1, ठीक है। क्या आ रहा है मेजरमेंट, 125 डिग्री। क्या आ रहा है मेजरमेंट, 125 डिग्री आ रहा है। समझ में आया? हमारा दूसरा क्या निकला है, दूसरे एंगल का मेजरमेंट क्या निकला है, 125 डिग्री निकला है, ठीक है। अब फोर्थ वाला कर लेते हैं हम सॉल्व। एक हमें दे के रखा हुआ है क्या, 125 डिग्री दे के रखा हुआ है एक एंगल का मेजरमेंट। दूसरे एंगल को हमने क्या मान लिया, एक्स डिग्री मान लिया। दोनों को जब हम सम करेंगे 125 डिग्री प्लस एक्स डिग्री तो किसके बराबर आना चाहिए, 180 डिग्री के बराबर आना चाहिए है, ठीक है। इतना आया समझ में। अब जैसे ही हम इक्वल टू के उस तरफ ट्रांसफर कर देंगे, 125 डिग्री यहाँ पे पॉजिटिव फॉर्म में था, इक्वल टू के उस तरफ जाके हो जाएगा नेगेटिव फॉर्म में, यहाँ पर हो जाएगा माइनस वन ट्वेंटी फाइव डिग्री। माइनस करने पे क्या आएगा answer, 180 degree minus 125 degree, answer हमारा आ जाएगा 55 डिग्री। क्या आया आंसर, यहाँ पे आंसर हमारा आया है 55 degree. समझ में आया आपको? हमने इन दोनों के भी अदर एंगल्स निकाल लिए हैं। अगर हम चेक करें, एक एंगल 55 डिग्री, दूसरा 125 डिग्री हमने निकाला है, दोनों को सम करके अगर हम देखें 55 डिग्री एंड 125 डिग्री, तो किसके बराबर आ रहा है आंसर? 180 डिग्री के बराबर आ रहा है। मतलब ये जो 125 डिग्री निकाला हमने बिल्कुल करेक्ट निकाला है, दोनों का सम 180 डिग्री के बराबर आ रहा है, मतलब दोनों ही क्या है, सप्लीमेंट्री एंगल्स हैं। ठीक है, आया समझ में? नेक्स्ट अगर इसे भी चेक करें तो एक एंगल है 125 डिग्री, दूसरा एंगल है 55 डिग्री, जस्ट इसका अपोजिट है, तो दोनों का सम भी क्या आएगा, 180 डिग्री आएगा। इसका मतलब क्या है, 55 डिग्री हमने बिल्कुल करेक्ट निकाला है, दोनों का सम 180 डिग्री बराबर आ रहा है। ठीक है, आया समझ में? तो आप इसे भी कर लीजिए नोट डाउन, जल्दी से कर लीजिए इसे भी नोट डाउन। वीडियो अच्छी लग रही है तो करना क्या है, लाइक कमेंट एंड शेयर कर देना है। ठीक है, अब नेक्स्ट देख लेते हैं, नेक्स्ट क्वेश्चन क्या है, क्वेश्चन थर्ड क्या बोल रहा है, among two supplementary angles the measure of the larger angle is 44 degree more than the measure of the smaller. मतलब दो एंगल्स की बात चल रही है, एक है स्मॉलर एंगल और एक है लार्जर एंगल, और हमें इंफॉर्मेशन दी है कि जो लार्जर एंगल है ना वो स्मॉलर एंगल से 44 डिग्री ज़्यादा है, मोर देन है। तो हमें क्या करना है, फाइंड देयर मेजर्स, उनके मेजरमेंट फाइंड करने हैं। तो सबसे पहले हम क्या लिखेंगे यहाँ पे, let the smaller angle be x degree. हमने क्या मान लिया, स्मॉलर एंगल को x डिग्री, तो लार्जर एंगल क्या हो जाएगा, क्वेश्चन के अकॉर्डिंग लार्जर एंगल हो जाएगा, क्या हो जाएगा, क्या लिखा हुआ है यहाँ पे, 44 degree more than the measure of the smaller degree. मतलब क्या है ये, स्मॉलर डिग्री से 44 डिग्री ज़्यादा है, मतलब x डिग्री प्लस 44 डिग्री हो जाएगा, बिल्कुल हो जाएगा। ठीक है, इतना समझ में आया। हमें क्या करना है, मेजर्स फाइंड करने हैं दोनों एंगल्स के, मतलब स्मॉलर एंगल के भी एंड लार्जर एंगल के भी। तो हमें क्या पता है, वी नो दैट, क्या पता है हमें, जल्दी से बताइए, क्या आपको पता है दोनों एंगल्स का सम किसके बराबर आना चाहिए, 180 डिग्री के बराबर आना चाहिए। We know that sum of, sum of two Supplementary angle is, supplementary angle का सम किसके बराबर होता है? 180 डिग्री के बराबर होता है, हमें ये पता है, ठीक है। एक हमें देके रखा हुआ है स्मॉलर एंगल एक्स डिग्री, ठीक है, एंड दूसरा लार्जर एंगल क्या है? X degree plus 44 degree. दोनों का सम किसके बराबर आना चाहिए? 180 डिग्री के बराबर आना चाहिए, ठीक है। अब हम क्या करेंगे, इसे सॉल्व करेंगे। X degree plus x degree करेंगे तो आंसर क्या आएगा? टू एक्स डिग्री आएगा। एंड यहाँ पर क्या है? 44 डिग्री है। एंड यहाँ पे क्या देके रखा है? 180 डिग्री देके रखा हुआ है, ठीक है। इतना आया समझ में। अब 44 डिग्री को हम क्या करने वाले हैं, इक्वल टू के उस तरफ ट्रांसफर करने वाले हैं। तो किस फॉर्म में हो जाएगा? यहाँ पर पॉजिटिव फॉर्म में था, इक्वल टू के उस तरफ जाएगा, नेगेटिव फॉर्म में हो जाएगा। मतलब यहाँ पे टू एक्स एंड यहाँ पे 180 डिग्री माइनस 44 डिग्री, ठीक है। जैसे ही माइनस करेंगे तो हमारा आंसर क्या आ रहा है? Two x is equals to, यहाँ पे सिक्स आएगा, यहाँ पे सेवन बचेगा, सेवन में से फोर गए हैं, यहाँ पे थ्री आया, यहाँ पे वन बच रहा है, 136 डिग्री आंसर आया है, ठीक है। इतना समझ में आया, ठीक है। तो अब हमें क्या मिल रहा है? अब हमें मिल रहा है two x is equals to one thirty six degree. तो अब हम क्या करने वाले हैं, क्या करने वाले हैं जल्दी से बताइए। यहाँ पर डिग्री है, यहाँ पर भी डिग्री है। हमें क्या दिख रहा है? टू एक्स डिग्री मतलब two multiply by x degree, multiplication form में है, तो हम क्या करेंगे, इक्वल टू के उस तरफ लेकर जाएंगे टू को, तो वो डिवीजन फॉर्म में हो जाएगा। मतलब x degree is equal to one thirty six degree divided by two. तो जैसे ही हम सिंप्लीफाई करेंगे, टू वन ज़ा टू, टू सिक्स ज़ा ट्वेल्व, वन कैरी गया, यहाँ पे एट ज़ा सिक्सटीन हो जाएगा। मतलब x is equal to क्या आ रहा है, 68 डिग्री आ रहा है। एक्स डिग्री की वैल्यू क्या आ रही है, एक्स डिग्री की वैल्यू क्या आ रही है, 68 डिग्री आ रही है। मतलब हमें क्या मिल गया है, स्मॉलर एंगल मिल गया है। स्मॉलर एंगल क्या मिल गया है, स्मॉलर एंगल जो कि क्या था, एक्स डिग्री था, उसकी वैल्यू मिली है क्या, 68 डिग्री मिली है। इतना आया समझ में? बिल्कुल आया है मैम। अब क्या करना है, हमें लार्जर एंगल निकालना है। क्या निकालना है, लार्जर एंगल की वैल्यू निकालनी है। तो लार्जर एंगल हमें क्या देके रखा हुआ था, x degree plus 44 degree. क्या देके रखा हुआ था, x degree plus 44 degree. तो अब हम क्या करेंगे, 68 डिग्री प्लस 44 डिग्री कर देंगे। तो हमारा आंसर क्या आएगा, 8 प्लस 4 हो जाता है 12, यहाँ पे 1 कैरी जाएगा, 1 प्लस 6 7, 7 प्लस 4 कितना हो जाएगा, 112 डिग्री, ठीक है। तो लार्जर एंगल हमारा क्या निकला है, लार्जर एंगल हमारा निकला है 112 डिग्री। क्या निकला है हमारा लार्जर एंगल? लार्जर एंगल हमारा निकला है 112 डिग्री। क्या आपको आया समझ? दो एंगल्स निकालने के लिए बोला था, स्मॉलर एंगल निकला है 68 डिग्री, लार्जर एंगल निकला है 112 डिग्री। ठीक है, समझ में आया? तो कर लीजिए जल्दी से नोट डाउन। कर लिया आपने नोट डाउन? तो यहाँ पे होता है हमारा सप्लीमेंट्री एंगल वाला टॉपिक बिल्कुल पूरे तरीके से कंप्लीट। कॉम्प्लीमेंट्री एंगल इससे प्रीवियस वीडियो में कर चुके थे, सप्लीमेंट्री एंगल इस वीडियो में कर दिया है। अब करना क्या है आपको, सबसे पहले तो वीडियो को लाइक कर देना है, कमेंट कर देना है एंड शेयर कर देना है, एंड देन जाना है यूट्यूब चैनल पर एंड कर देना है Magnet Brains को सब्सक्राइब। ये रही हमारी एप्लीकेशन, ये रही हमारी वेबसाइट, ये रहे हमारे टॉप कोर्सेज जो आपको प्रोवाइड कराते हैं free of cost quality education. E books and E notes की जो लिंक है आपको डिस्क्रिप्शन बॉक्स में मिल जाएगी। एंड ये रहे हमारे अदर सोशल मीडिया प्लेटफॉर्म जैसे कि YouTube, Facebook, Instagram, Telegram, Twitter, WhatsApp. आप इन पे भी जाके विजिट कर सकते हैं एंड कर सकते हैं Magnet Brains को फॉलो। तो अभी आपको क्या करना है, फटाफट से जाना है यूट्यूब चैनल पर एंड कर देना है Magnet Brains को सब्सक्राइब, ताकि नेक्स्ट वीडियो आप तक पहुंच पाए। Thank you so much.